पर्यायै दर्पणतलैव सकला प्रतिफलति पदार्थ मालिका यत्र। परमागमस्य बीजं निषिद्ध जात्यन्धसिन्दूरविधानं सकलनयविलसितानां विरोधमथनं नमाम्यनेकान्तं विरोधमथनं नमाम्यने। पुरुषार्थ सिद्धियुपाय नामक ग्रंथ अमृत चंद्र आचार्य देव की है सुंदर रचना और भव्य जीवों के महाभाग्य से लिखी गई है और उन भव्य जीवों में हमारा भी नाम आता है। हम भी उन भव्य जीवों में से हैं जिसको लक्ष्य में रख करके ये रचना की गई है। देखिए, इस सुंदर चर्चा के अंतर्गत बारह भावनाएं वैराग्य में चल रही थी। वैराग्यमय इन बारह भावनाओं की चर्चा करते हुए हम बोधि दुर्लभ तक पहुंच गए हैं। कितना दुर्लभ था यह सब कुछ कवर करना और प्राप्त करना। कभी-कभी हम हमें प्राप्त होने वाली दुर्लभ चीज़ों की, दुर्लभ वस्तुओं की, दुर्लभ घटनाओं की कहानी सुनाते हैं युवाओं को। हम प्रसंग सुनाते हैं युवाओं को, अरे तुम्हें पता है मैंने क्या-क्या कष्ट सहे हैं, स्ट्रगल कितना किया है मैंने। जब अपने स्ट्रगल की कहानी सुनाते हैं तो लोगों को आश्चर्य भी होता है, अच्छा भी लगता है, बहुत से लोगों को प्रेरणा भी मिलती है, भावनाएं भी बनती है। यहाँ बोधि दुर्लभ भावना के माध्यम से भी भूतकाल से लेकर वर्तमान तक, अनादिकाल से लेकर यहाँ तक हमने क्या-क्या कष्ट पाए हैं, किस-किस तरह से हमने मंजिलें पार की है, कितनी परेशानियों को, कष्ट संकटों को सहते सहते हम आगे बढ़ते चले गए और आज जब बहुत बड़ी उपलब्धि हमारे को हासिल हो गई है, उसके बावजूद भी हम अपने दुर्भाग्य का, अपने अभाग्य का यदि रोना रोते हैं तो हमसे बड़ा कोई दूसरा अभागा नहीं हो सकता है। भैया सच में हम बहुत भाग्यशाली हैं, हम अभागे नहीं हैं, हमारा दुर्भाग्य नहीं, हमारा सद्भाग्य जागृत हुआ है जो हमें ये सब बातें मिली है। बहुत बहुत महान उपलब्धि है।
विनू भाई, ये जो हासिल हो गया है ना हमारे को, हमें इसकी कीमत समझकर इसका सदुपयोग कर लेना चाहिए। यदि हमने इसका सदुपयोग नहीं किया तो फिर वही दशा है जो दशा हम कह रहे थे, फिर वही दशा है जिस दशा से हम निकल करके आए हैं ना, दोबारा वहीं गिर जाएंगे। सारी दुर्लभता की कहानी कल सुनाई, यहाँ दो सौ उनतालीस पेज पर चर्चा चल रही थी, टू थर्टी नाइन पेज पर। दो सौ चालीस पर आज चर्चा करेंगे आगे। नित्य निगोद राशि से निकलकर यह जीव व्यवहार राशि में आ गया। व्यवहार राशि से ये जीव फिर अत्यंत दुर्लभता से एकेंद्रीय पर्यायों में पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और प्रत्येक वनस्पति, इन सब अवस्थाओं को क्रॉस करता हुआ, इन सब अवस्थाओं को पार करता हुआ त्रस पर्याय में आया। उसमें भी दो इंद्रिय से तीन इंद्रिय में, तीन इंद्रिय से चार इंद्रिय में, चार इंद्रिय से असैनी पंचेंद्रिय, सैनी पंचेंद्रिय भी कदाचित हुआ तो नार तिर्यंच नहीं हुआ, नारकी नहीं हुआ, मनुष्य पर्याय की प्राप्ति होना ये अत्यंत दुर्लभ है। यहाँ तक की बातें हमने अपेक्षित विस्तार से आपके बीच में कर ली थी। दो सौ बयालीस पेज देखिए हिंदी पुस्तकों में, गुजराती पुस्तकों में वन सेवेंटी, एक सौ सत्तर नंबर पेज कहा गया है। देखिए यहाँ कहते हैं आगे बढ़कर दो सौ चालीस, सॉरी दो सौ चालीस नंबर है हिंदी पुस्तकों में। यहाँ कहते हैं मनुष्य पर्याय में भी म्लेच्छों में पैदा नहीं हुए हम, आर्यखंड में आकर के हमने जन्म ले लिया। आर्यखंड में जन्म लेना, उत्तम कुल में आकर के पैदा हो जाना, जैन कुल अपने आप में एक बहुत महान उपलब्धि है। दीर्घ आयु, अच्छी आयु का मिल जाना, एक इंद्रिय होकर के मर जाना, एक इंद्रिय नहीं, एक इंद्रिय की तो खैर बातें बहुत पीछे छूट गई। सैनी पंचेंद्रिय मनुष्य गति का भी यदि ये जीव हो गया और गर्भ में आकर के मर गया, कहाँ गिनती है भाई साहब? बोलो अनिल भाई दोषी, ये ये जो बात है, हम यदि दो दिन के लिए गर्भ में आकर के मर जाते तो किसी को पता भी नहीं लगता कि कोई जीव मनुष्य गति में आया था। अंतर्मुहूर्त के लिए मनुष्य पर्याय गर्भज अवस्था गर्भ में आया और आकर के असंख्यात बार इसने ऐसे जन्म लिए। मनुष्य भव परावर्तन को पढ़ते हैं तो पता लगता है कितने मनुष्य जीवन हमने ऐसी अवस्था के अंदर बिता दिए जिसमें न हमें कुछ सुध थी न माता पिता को कुछ पता था।
कदाचित महीने, दो महीने, छः महीने का हुआ, गर्भ में मर गया। नौ महीने निकालना वहाँ, ये महान दुर्लभता से उन सारी अवस्थाओं को पार किया है और वहाँ से पार करके कहाँ तक पहुँच गए हैं। अच्छी आयु, ये दीर्घ आयु होना भी बड़ी उपलब्धि है। असंख्यात जीव मर जाते हैं, असंख्यात जीव, असंख्यात बार जन्म मरण करता है, असंख्यात बार मरा है वहाँ ऐसी अल्पायु को लेकर के। नौ महीने गर्भ अवस्था से निकलने के अंदर इतने अपार दुख और कष्ट वहाँ से बाहर निकले, निकलते निकलते मर जाए। नौ महीने गर्भ अवस्था में रहे और जन्म होते ही पहले दिन मर गया, दो दिन का चार दिन का होकर के मर गया। छः महीने का बच्चा था, टाइफाइड हुआ और मर गया, बोलो। फिर इतना ही नहीं, साल दो साल का हुआ, सीढ़ियों से गिर गया, बालकनी से गिर गया, छत पर चढ़ रहा था, कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएं कितनी मिलती हैं भाई साहब, बोलो क्या कहें। माने अनगिनती बात, मतलब इन इन बातों का कोई और छोर नहीं है, सिर्फ फीलिंग करने के लिए है। फील करते रहिए, महसूस करते रहिए। सामने से संदीप जी क्या प्रश्न है? मेरे सामने प्रश्न नहीं है, आप क्या पूछना चाहते हैं अवश्य रखें, हर बात का जवाब मिलेगा, हर बात का समाधान है यहाँ उन लोगों के लिए जो समाधान चाहते हैं। जिज्ञासा भाव से जो व्यक्ति जो प्रश्न करे सबका समाधान है। कदाचित हम समाधान न कर पाएँ योग्यता न होने के कारण, जिनवाणी में तो सबके समाधान है। वीतरागी संतों ने तो हर बात का जवाब दिया है, और कदाचित कहीं उपलब्ध जिनवाणी में भी जवाब न मिले तो केवल ज्ञानियों के पास तो सब जवाब है, हर बात का जवाब है। अनगिनती जन्मों में, अनगिनती कल्पों में मनुष्य पर्याय प्राप्त करके भी कितने भव निकल गए हैं, ये उस दुर्लभता की कहानी यहाँ बतला रहे हैं। दीर्घायु की प्राप्ति हो जावे, कितना कठिन है दीर्घायु की प्राप्ति होना। आप यदि इसका अंदाज़ा लगाते हैं तो आप जरा सोचिए एक बार अपने घर में पैदा हुए किसी बच्चे के बारे में। आज आज यदि आपके घर में कोई छोटा बच्चा है, बहुतों के घर में होंगे और नहीं होंगे तो आस पड़ोस में होंगे, और आस पड़ोस में नहीं होंगे तो किसी रिश्तेदार के यहाँ होंगे, जिसकी उम्र दो महीने की है। रोजाना देखो जरा उस दो महीने के बच्चे को, आप कल्पना करो वो कैसे बड़ा हो रहा है। दो महीने एक दिन, दो महीने दो दिन, एक दिन, फिर एक दिन, फिर एक एक घंटा, एक दिन, एक दिन और बढ़ गया, एक दिन और बढ़ गया, कैसे कैसे बढ़ती है उम्र।
मतलब 20 साल का होने में 20 साल निकल जाएंगे। कित, कित, कितना दुर्लभ है एक एक दिन काटना। रोज रोड क्रॉस करते हो, रोज रोड क्रॉस करते हो, सड़क पार करते हो, कितना दुर्लभ है कि पिछले 10 साल के अंदर आज तक दुर्घटना नहीं हुई। कितना कठिन काम है। आज नहीं तो कल, फिर फिर नहीं किसी बड़े भारी वाहन के नीचे आ जाए, फिर किसी वाहन के नीचे आ जाए। रोजाना साइकिल चलाता है, स्कूटर चलाता है, बाइक चलाता है। सोलह, पंद्रह, सोलह साल के बच्चों को देखो आप ऐसे दौड़ाते हैं, आप कल्पना नहीं कर सकते। उनको कितना भी समझाओ आसानी से समझ में नहीं आती है। खूब अरे ऐसे दौड़ाएंगे बिल्कुल जैसे तो कोई हाथ में लेकर के ऐसे घुमाते हैं उसको रेस को कि हमसे तेज कोई चला नहीं सकता है। भैया ये मनुष्य जीवन बड़ी दुर्लभता से मिला है। मैं तो देखता हूँ ना, हमारे आर्जव जब चलाता है तो इतना तेज चलाता है ये, हम तो कहते कहते भैया ये मनुष्य जीवन बहुत दुर्लभता से मिला है। वो ऐसे लगता है कि चला जाएगा तो क्या होगा, और यदि चला नहीं गया और हाथ पांव टूट करके रह गए तो क्या होगा। आज हम लोग जितने लोग यहाँ सुन रहे हैं, हमारे हाथ पांव सलामत हैं। मैं इतना दावे के साथ कह सकता हूँ, जितने आप लोग सुन रहे हैं, आपकी कर्णेंद्रिय सबकी बराबर है। यदि बराबर नहीं होती तो कैसे सुन रहे होते? इसका मतलब हमारी कर्णेंद्रिय तो बराबर है ना। आपका ज्ञान और आपका उपयोग यथार्थ रीति से काम कर रहा है, ये भी तो स्पष्ट ख्याल में आ रही है बात। इसका मतलब आपका क्षयोपशम, आपका मन, आपकी इंद्रियां, कर्णेंद्रिय, चक्षु इंद्रिय, ये सब बराबर परफेक्ट काम कर रही है। इन बातों को देख करके अंदाजा लगाया जा सकता है इस बात का कि आप बहुत भाग्यशाली हैं। ये बराबर सभी इंद्रियों का मिल जाना बहुत बहुत दुर्लभ है। त्रस पर्याय की प्राप्ति की चर्चा तो पीछे कर चुके हैं, कल ही कर चुके थे हम, वहां से बढ़ते बढ़ते कितना आगे तक निकल आए हैं। देखिए दीर्घायु, धर्म बुद्धि पाना, अरे उम्र तो बहुत हो गई लेकिन धर्म की बुद्धि नहीं है, धर्म करना नहीं चाहता। अरे कौन करे धर्म, जिसने कीने धर्म उसके फूटे कर्म, न मालूम क्या क्या। अपशब्द कहता है, गालियां देता है, सुनना सुनाना नहीं चाहता है, बताना नहीं चाहता है किसी को। धर्म बुद्धि का पाना अत्यंत दुर्लभ है। आज कोई पूर्व पुण्य का कुछ ऐसा योग होगा जिसके कारण हमारी रुचि ये तत्वज्ञान के प्रति हो गई है, नहीं तो किसको सुहाती है। आज के इस भोगों की तरफ दौड़ती हुई, विलासिता की तरफ दौड़ती हुई इस दुनिया में जहाँ चारों तरफ हर व्यक्ति भोग और विलासिता की तरफ दौड़ रहा है, संयोग और साधनों को जुटाने के लिए, सुविधाओं को जुटाने के लिए दौड़ रहा है, ऐसे समय और ऐसे अवसर पर भी ये हम सब मिलकर के एकत्रित होकर के ये जनवाणी की चर्चा, वीतरागी भगवान द्वारा कही गई बातें सुनने के लिए यदि एकत्रित होकर के बैठे हैं तो ये पंचम काल का आश्चर्य नहीं है क्या? ये महान आश्चर्य है पंचम काल का, जो इतने लोग हम सब एकत्रित होकर के जिनवाणी की चर्चा सुनने के लिए बैठे हैं। चार आदमियों को कहो तो सुनता नहीं है व्यक्ति, कहते कहते थक जाए व्यक्ति को, भैया मंदिर आया करो, भैया मंदिर आया करो, भैया आकर के बैठा करो, भैया सुना करो। तो महान दुर्लभ दिखते हैं। कहाँ दिखते हैं बतलाओ? जहाँ शास्त्र सभाएं चलती हैं, बड़ी से बड़ी शास्त्र सभा भी यदि कहीं चलती होगी पूरे हिंदुस्तान में तो 200 से ज़्यादा लोग नहीं आते होंगे। रूटीन सभा की बात कर रहा हूँ मैं, रोजाना चलने वाली सभा की बात कर रहा हूँ मैं। और जिसमें तो कहते रहे, पीछे पड़ते रहे, भैया सुनने के लिए आओ, भैया मंदिर नहीं आते हो, भैया सुनो तो सही, सुनते नहीं है भैया, अरे आया करो यार, आया करो यार, तुम आए नहीं, मंदिर नहीं आ रहे हो, प्रवचन सुनने के लिए आया करो, प्रवचन सुनने के लिए आया करो। बूढ़ी बूढ़ी अम्मा जी, बाबू जी, ऐसे लोग टोकते रहेंगे, कहते रहेंगे भैया सुना करो, सुना करो। बच्चों को कहते रहेंगे, पोतों को कहते रहेंगे, जवान साथियों को कहते रहेंगे, बहुओं को कहते रहेंगे सुना करो, सुना करो। कौन सुनता है, किसको फुर्सत है? दुकान से फुर्सत नहीं मिलती, व्यापारियों से फुर्सत नहीं मिलती, अरे कमाने कमाने में लगा रहता है, भोगने को फुर्सत नहीं मिलती। बोलो माने कैसी हालत है हमारी पूरे दुनिया भर में, देखो तो सही ये कैसा समय है। और ऐसे समय में, ऐसे माहौल में 700 करोड़ की पॉपुलेशन में, 700 करोड़ लोगों की पॉपुलेशन में हम ये गिनती के लोग जो सुन रहे हैं, हम कितने भाग्यशाली हैं, कितने भाग्यशाली हैं, ये विचार तो करो आप। आप सच में अपनी किस्मत को देखेंगे तो आप पाएंगे बड़े से बड़ा संकट यदि आपके ऊपर आ पड़ेगा तो आप उसे ऐसे झेल जाएंगे, पता नहीं लगेगा आपको। अपने को पता नहीं लग रहा है, रोजाना हम सुन रहे हैं, हमें पता नहीं लग रहा है कि हमें मिल क्या रहा है, हमें क्या मिल गया। अरे यार टाइम वेस्ट, टाइम वेस्ट, कुछ क्या मिल गया, कुछ कुछ भी तो नहीं हुआ। देखो उतना का उतना ही वजन है, वैसा का वैसा ही काला हूँ मैं, बिल्कुल गोरा नहीं हुआ, आंखों के ऊपर चश्मा वैसे की वैसे चढ़ा हुआ है, अभी तक तो चश्मा उतरा नहीं मेरा, मेरे को मिल क्या गया। कान वैसे की वैसे ख़राब है, तबीयत वैसे की वैसे ख़राब है, हार्ट की प्रॉब्लम वैसे की वैसे चल रही है, डायबिटीज़ बिल्कुल कम नहीं हुई है, क्या मिल गया हमारे को। सुनो, ये डायबिटीज़ और हार्ट की प्रॉब्लम के काल में भी जो शांति है ये ये मिल गया है।
जो सहजता है, जो सहजता का चिंतन चल रहा है, जो भेद विज्ञान का चिंतन चल रहा है, ये कमाल है इस नियमित स्वाध्याय का। बोलो, ये कमाल है भाई साहब। हमें हमें लगता नहीं है कि कुछ हो गया। रोजाना सुनते हो, रोजाना सुनते हो, कुछ होता तो है नहीं, रोजाना सुनते हो, कुछ होता तो है नहीं, कुछ होता तो है नहीं, कि तुम्हें क्या चाहिए, क्या क्या करना है तुम्हारे को, क्या होना है, ये बतलाओ। बाल सफेद हो गए तो दोबारा काले हो जाएं, अरे ये कोई सुनने से ऐसा होता है क्या? दाढ़ में दर्द हो रहा था पंडित जी आपका प्रवचन सुना, दाढ़ का दर्द सही हो गया, तब से मैंने आपका प्रवचन सुनना शुरू कर दिया, मैं समझ गया ये चमत्कार है आपके प्रवचन का, दाढ़ का दर्द सही हो जाता है। अरे मूर्ख, क्या, क्या कौन सी गलत फहमी में पड़ा है। हमारा प्रवचन सुनने से तबीयत ठीक नहीं होती है, लेकिन खराब तबीयत के अंदर भी आप ठीक जैसा महसूस जरूर करने लगेंगे। ये चमत्कार है जनवाणी का। तबीयत थोड़ी ना ठीक होगी, लेकिन तबीयत खराब हो या ठीक हो, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये चमत्कार है। धर्म बुद्धि का पाना कितना दुर्लभ है। ये धार्मिक चर्चाएं सुनने की रुचि होना, आप जरा अपने आप को देखिए, फिर जरा अपने परिवार वालों के बीच में देखिए अपने आप को, फिर जरा अपने आसपास के माहौल में जैनियों के बीच में अपने आप को देखिए, आपको पता लगेगा अरे मैं कितना भाग्यशाली हूँ जो मुझे ये जनवाणी सुनने को मिल रही है। मेरी रुचि है, सुनने की रुचि है, लोगों की सुनने की रुचि नहीं है। बैठ कर के नींद निकालते हैं, बैठे बैठे ऊँघते रहते हैं, रुचि नहीं है। रुचि अनुयायी वीर्य, भव का अभाव होगा भाई साहब, सही कह रहे हैं जिग्नेश भाई, ये भव के अभाव का मार्ग है। ये धर्म बुद्धि पाना अत्यंत दुर्लभ है, महान दुर्लभ है। पश्चात सम्यक्त्व की प्राप्ति होना, बोलो, इसके बाद फिर सम्यक दर्शन की प्राप्ति हो जाए तो फिर कितना कितना दुर्लभ बात हो गई सम्यक दर्शन की प्राप्ति होना। दादा की पंक्तियां सुनाता हूं। नर देह उत्तम देश पूरण, आयु शुभ आजीविका। क्या क्या एक एक शब्द ऐसे चुन चुन करके रखा है, गुनगुनाते रहो इनको, गाते रहो, दोहराते रहो इन पंक्तियों को, इतनी महिमा आती है कि क्या कमाल किया है दादा ने। एक एक शब्द जो दादा की लेखनी से निकला है, कुछ चमत्कारिक काम हो गए हैं। पता नहीं कैसे कैसी घड़ी के अंदर निकले होंगे ये शब्द। मैंने पहले क्षत्र चूड़ामणि के अंदर जब जीवंधर स्वामी को वैराग्य हुआ ना, उस समय बारह भावनाओं की चर्चा की थी इनकी, वहाँ भी चली थी। अपने क्षत्र चूड़ामणि दोपहर में जो चल रहा है उसमें जब बारह भावना की चर्चा आएगी, अरे बड़े मार्मिक प्रकरण है वो, बारह भावना में वहाँ जो चलाया, बोधिदुर्लभ भावना तीन दिन तक चलाई, तीन दिन चली और अद्भुत दुर्लभता की चर्चा है। दादा की पंक्तियां पढ़ रहा हूं, देखो वापस सुनो, याद कर लेना, बड़ी सुंदर पंक्तियां हैं।
नर देह उत्तम देश पूरण आयु शुभ आजीविका, दुर्वासना की मंदता परिवार की अनुकूलता। सत सज्जनों की संगति, सत धर्म की आराधना है उत्तरोत्तर महादुर्लभ आत्मा की साधना, आत्मा की साधना। ओ हो हो, क्या कह रहे हैं भैया, सुनो वापस सुनो जरा, एक एक शब्द की तरफ गौर फरमाइए थोड़ा सा। नर देह, नर देह यहां से शुरू किया है, नर देह, पिछली सारी बातों को उड़ा दो। अब अब उसकी क्या बात करें, एक इंद्री से दो इंद्री हो गया, ये पंचेंद्री तक आ गया, दो इंद्री से चार इंद्री, पंचेंद्री, असैनी पंचेंद्री, तिर्यंच नहीं मनुष्य, क्या क्या कहानी सुनाए उसकी। नर देह उत्तम देश, ओहो मनुष्य देह, मनुष्य देह की प्राप्ति और उत्तम देश, भारत भूमि में पैदा हो गए हैं, भाग्यशाली हैं आप। धर्म निरपेक्ष राष्ट्र है ये भारत। यहाँ हर व्यक्ति को अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी सामर्थ्य के अनुसार, अपनी शक्ति के अनुसार, अपनी योग्यता के अनुसार हर व्यक्ति को रुचि के जैसा चाहे वैसा धर्म करने की स्वाधीनता है। पत्नी एक धर्म अपनाए और पति दूसरा धर्म अपनाए, देश कहता है कि स्वाधीनता है। हमारा संविधान कहता है हर व्यक्ति को आज़ादी है अपनी इच्छा के अनुसार धर्म आराधना करने की। यह ऐसा देश मिल गया है। आप किसी ऐसे देश में पैदा हो जाते जहां जैन मंदिर बनाने की परमिशन नहीं है, आप जैन मंदिर नहीं बना सकते हो, मंदिर नहीं है वहां, आपको यही धर्म मानना पड़ेगा, मार मार करके बनाएं आपको, ऐसी स्थिति है। कैसे देश में आ गए हैं। हमें गर्व होना चाहिए कि हम भारत देश के नागरिक हैं, हमें महिमा आनी चाहिए इस देश की और देश की सीमाओं पर खड़े हुए जवानों की, जो वहाँ तैनात हैं देश की सुरक्षा के लिए, वे सुरक्षाकर्मी, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, हमारे रक्षा मंत्री जो हमारी सुरक्षा के लिए, हमारे देश के पुलिसकर्मी, जो लोग दिन रात मेहनत करके, परिश्रम करके इस देश में शांति का वातावरण कायम किए हुए हैं, और उस शांति के वातावरण में बैठ करके हम यहाँ शांति से तत्व चर्चा और स्वाध्याय कर रहे हैं।
मैं नहीं कह रहा हूं हमारे आचार्यों ने प्रयोग किए हैं इस तरह के। जिस राजा के राज्य में उन्होंने ग्रंथ रचना की, उन्होंने उपकार माना है उस राजा का, उस क्षेत्र का, उस समय का, उस समय के वातावरण का, हर व्यक्ति का उपकार माना है कि इस राजा के राज्य काल में मैं शांति से धर्म आराधना कर पा रहा हूँ, ये साहित्य की संरचना कर पा रहा हूँ। बहुत बहुत उपकार है इस शासक का। ये देश मिल गया है हमारे को, देश, उत्तम देश, उत्तम देश। आज यदि चिराग लेकर के ढूंढेंगे तो 200 से ज़्यादा देश इस वर्तमान पूरी दुनिया में उपलब्ध हैं। वर्तमान दुनिया में उपलब्ध 200 से ज़्यादा देशों में यदि कोई सर्वोत्तम यदि कोई देश है तो वो है भारत देश। क्या वो मनोज कुमार के गाने सुनो आप पुराने, 20 साल 25 साल 30 साल पुराने हैं, जो पता नहीं मैं तो भूल भाल गया सब, लेकिन बहुत चलते देशभक्ति गीत जो चलते हैं, जो 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन चला करते हैं देश में, तो जरा सुनो तो जरा उनको। ये हमारा जो देश है, ये देश बड़ा अद्भुत है। चलिए बात क्या कर रहे हैं यहाँ, हैं? नर देह उत्तम देश, पूर्ण आयु शुभ आजीविका। पूर्ण आयु, नर देह उत्तम देश, पूर्ण आयु। आयु नहीं हो तो क्या कर लोगे? और इतना ही नहीं, शुभ आजीविका। भैया आयु भी यदि मिल गई, अच्छा देश भी मिल गया, आयु भी मिल गई, उत्तम उच्च, उच्च अवस्था हो गई, 50 60 55 65 के हो गए, लेकिन आजीविका की व्यवस्था यदि नहीं है तो रोटियों के चक्कर लगाने वाला व्यक्ति, भोजन की व्यवस्थाओं के चक्कर में उलझा हुआ व्यक्ति ये तत्व की आराधना कैसे करेगा? आजीविका भी तो है आज हमारे सामने। निश्चिंत आजीविका के साथ में हम यहाँ बैठ करके आराधना कर रहे हैं, तो ये कोई कम बड़ी उपलब्धि है क्या? हमारे सद्भाग्य से, हमारे महाभाग्य से हमें ये उपलब्धि हो गई है, शुभ आजीविका की प्राप्ति हो जाना। अच्छी आजीविका मिल गई, अच्छी नौकरी मिल गई, अच्छी जॉब मिल गई, अच्छा बिजनेस हो गया, पारिवारिक अनुकूलता। इतना ही नहीं, अच्छा मान लीजिए अच्छी आजीविका भी, आजीविका के अंदर भी दादा ने यहाँ बहुत सुंदर शब्द का प्रयोग किया है, शुभ आजीविका। शुभ आजीविका की बात कर रहे हैं कि मतलब खोटी आजीविका नहीं, माने चोरी करने वाले चोरों के लिए चोरी करना भी उनकी आजीविका है, डाकुओं के लिए डाका डालना भी उनकी आजीविका है, क्या दूसरों की जमीन जायदाद को हड़प लेना भी लोगों की आजीविका होती है। अरे हमें ये आजीविका मिल गई है, ईमानदारी से न्याय नीति से पैसा कमाते हैं और अपने जीवन को चलाते हैं, शुभ आजीविका मिल गई है। लेकिन ये शुभ आजीविका भी यदि कदाचित मिल गई होती, कल की फिक्र नहीं है ना हमारे को। ये बात अलग है कि हम कल की फिक्र में वर्तमान को खराब कर रहे हैं। आज दोपहर में सुनाई थी ना क्षत्र चूड़ामणि में एक कहानी, ध्यान होगी ना आपको?
वो भेज दिया था उसके यहाँ, भैया मेरी तो व्यवस्था हो गई है, मेरा तो भोजन हो गया है, कि शाम के लिए रख लो। कि नहीं नहीं शाम के लिए भी क्या करेंगे, शाम की भी है व्यवस्था मेरे पास में, ज़रूरत नहीं है। तो बोले कल के लिए रख लो। बोले कल किसने देखा है? सुनी होगी आप लोगों में से बहुत सारे लोग सुनते हैं, किसने देखा कल और किसकी चिंता कर रहे हैं हम? बोलो किस किस की चिंता में लगे हुए हैं हम? इसकी चिंता कर लो, उसकी चिंता कर लो, कल की चिंता कर लो, दो साल बाद में क्या होगा, फ्यूचर फ्यूचर देखता रहता है व्यक्ति, भविष्य की चिंता करता है, बुढ़ापे की चिंता करता है, बुढ़ापे में क्या होगा, वो सड़ा गला बुढ़ापा जिस बुढ़ापे के अंदर कुछ करने के काबिल नहीं रहेगा। बोलो कितनी कितनी दुर्लभता, कितनी परेशानियां हैं, सोचो तो सही। वो सोच रहा है उस, उस बुढ़ापे के लिए, फ्यूचर फ्यूचर सोच रहा है, फ्यूचर। अरे फ्यूचर दिखा रहे हैं ना यहाँ पर, ये फ्यूचर ही तो बतला रहे हैं और क्या। शुभ आजीविका का मिलना ये भी दुर्लभ काम था, और आजीविका भी यदि अच्छी मिल गई, पैसा भी यदि खूब हो गया, आजीविका से यदि निश्चिंत भी हो गए, तो उस पैसे वालों की हालत क्या होती है भाई साहब, ये तो देखो जरा। दुनिया में पैसे वालों के बच्चे बिगड़ते हुए से दिखते हैं। वे पैसे वाले संपन्न लोग बहुत भाग्यशाली होते हैं जिनकी संतान किसी गलत रास्ते पर न निकल जाए, वे बहुत भाग्यशाली होते हैं। आज पैसा भी मिल गया, संपन्नता भी मिल गई, शुभ आजीविका भी मिल गई, दुर्वासना की मंदता ये महान दुर्लभ है। उत्तर उत्तर दुर्लभता की कहानी चल रही है। दुर्वासनाएं नहीं है, खोटी वासनाएं नहीं है, व्यसनों के चक्कर में उलझे हुए नहीं है, कुशील, व्यभिचार, शराब, जुआ, न मालूम कहाँ कहाँ दुनिया भर में उलझे नहीं है भाई साहब। ये कितने कितने भाग्यशाली हैं हम, कितने बचे हुए हैं इन सब चीज़ों से। बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत भाग्यशाली हैं। मैं आप लोगों की तो नहीं कहता, लेकिन यदि मैं अपने आप को देखता हूं तो मुझे तो मेरे सर्कल में कोई ऐसा व्यक्ति ही नहीं दिखाई देते हैं जो रात को खाना खाते हों। बोलो, परिवारों में, मेरे खुद के परिवार में कि मेरे ससुराल के परिवार में, कि जानकार लोगों के अंदर सब दिन में खाने वाले, स्वाध्याय करने वाले, जहाँ बैठते हैं वहाँ चर्चा करने वाले, विद्वान, सब समझदार, स्वा-, स्वाध्यायी, अभ्यासी, सब सब ऐसे ही लोग दिखते हैं सब। लेकिन दुर्लभ है। मुझे मालूम है ना बाहर का माहौल कैसा है, जब यहाँ से बाहर निकलते हैं तो हालत किस प्रकार की है। ये दुर्वासनाओं की मंदता हो जाना। अच्छा, यदि वासनाओं की मंदता भी हुई, मान लीजिए आपकी व्यक्तिगत व्यक्तिगत आजीविका बहुत अच्छी है, व्यक्तिगत आपका स्वाध्याय चिंतन मनन यदि मान लीजिए बहुत अच्छा है, तो भी परिवार अनुकूल नहीं है भाई साहब। सर फोड़ता रहे, माथे फोड़ता रहे, बोलो क्या कहें।
ऐसे ऐसी पत्नी मिल जाए गोपाल लाल जी बरैया जैसी, वो तो बरैया जी की शांत चिंतन था इसलिए जिंदगी अच्छे से निकल गई, नहीं तो भाई साहब बहुत खतरनाक है स्थिति। ये वो दो बिजली के तारों की तरह है, यदि सही जुड़ जाए मान लीजिए तो अच्छा रोशन हो जाए घर, और यदि गलत जुड़ जाए तो झटके लगते रहे बार बार में करंट के, ऐ-, ऐ-, ऐसी स्थिति है। तो ये परिवार की अनुकूलता के संदर्भ में बात कह रहे हैं। आप यदि आज अपने परिवारों में अपने घर में बैठ करके यदि आप ये जिनवाणी की चर्चा सुन पा रहे हैं तो आपको धन्यवाद देना चाहिए अपने फैमिली मेंबर्स का, भले ही वे नहीं सुन रहे हो, भले ही नहीं सुन रहे हैं, मैं सच कह रहा हूं, आपके हस्बैंड नहीं सुन रहे हैं या आपकी वाइफ नहीं सुन रही है या आपके मदर फादर नहीं सुन रहे हैं कि आपके बच्चे नहीं सुन रहे हैं, आपकी बहुएं नहीं सुन रही है, कोई बात नहीं, उसके बावजूद भी आप उनको धन्यवाद दीजिए। क्यों? ये परिवार की अनुकूलता है। वो आपको डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं, वो आपको परेशान नहीं कर रहे हैं, वो आपको सुनने का अवसर प्रदान कर रहे हैं, वो आपको सुनते हुए को आपको आकर के परेशान नहीं कर, वो कह रहे हैं सुन लो कोई बात नहीं, नहीं दादी का समय हो गया है, दादी के लिए प्रवचन लगा करके दे दो, दादी सुन रही है, दादी सुन रही है। कितने घरों के अंदर मैं सुनता हूं मैं, कितने युवा साथी कभी कभी कहते हैं हमारे तो दादी जी आपको बहुत सुनते हैं, हमारी मम्मी आपको बहुत सुनती है, अपन मैं तो नहीं सुन पाता हूँ लेकिन लगा करके दे। ये परिवार की अनुकूलता है। मैं कहना चाहता हूँ दादाजी से, मैं कहना चाहता हूँ दादी जी से, मैं कहना चाहता हूँ आप लोगों से, ये परिवार की अनुकूलता, ये सद्भाग्य है। धर्मात्मा हो चाहे नहीं हो, धर्म सुनते हो या नहीं सुनते हो, लेकिन आपको उनका उपकार मानना पड़ेगा, मानना चाहिए। क्या हीराचंद जी साहब, मैं सही, ये ये नहीं है बोलो हमारे परिवार में ऐसी अनुकूलता। आज कौन किसको सुनने देता है यार, ये आ गए यार, फिर ये चला देंगे, फिर हमारा टीवी बंद कराएंगे, फिर कम कराएंगे, ये लिए लिए पंडित जी अलग ही चालू हो गए, इनका तो चालू हो जा, ऐसे ऐसे तू तू मैं मैं जिरे तो नहीं है, कम से कम शांति से बैठ करके सुन पा रहे हैं हम। ये सद्भाग्य के बिना नहीं होता है, ये पुण्य के उदय के बिना नहीं होता है। कोई तो पुण्य कर्म ऐसे किए होंगे जिसकी वजह से ऐसा अनुकूल परिवार प्राप्त हुआ है। सुन रहे हैं सब साथ में बैठ करके तो महाभाग्य है, और यदि कदाचित नहीं भी सुन रहे हैं तो सुनने दे रहे हैं। क्या बोलो, तो मालूम है बहुत सब लोगों, बहुत सारे लोगों का पूरा पूरा परिवार सुनता है, हमारा भी परिवार सब बैठ करके सुनता है, मैं जानता हूं, कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी यहां क्या कह रहे हैं, परिवार की अनुकूलता का मिलना ये कोई कम बात नहीं है। अनुकूल परिवार मिल गया है, अनुकूल परिवार भी मिल जाए भाई साहब। और सुनो आगे चल करके, परिवार भी अनुकूल मिल गया लेकिन संगति नहीं मिली सत सज्जनों की। परिवार में तो अनुकूलता थी, कोई रोक टोक तो नहीं करता है, लेकिन हमें संगति मिल गई दुर्जनों की, हमें संगति मिल गई धर्म के नाम पर लूटने वालों की, हमें संगति मिल गई धर्म के नाम पर खोटे धर्म में उलझाने वालों की। अब क्या करो बोलो, धर्म के नाम पर पूरे दुनिया भर में लुटेरे कम हैं क्या? लूटने वाले कम हैं क्या? बेवकूफ़ बनाने वालों की कमी है क्या? सारे दुनिया भर में धर्म तो करना चाहते थे, मंद कषाय थी, परिवार की अनुकूलता थी, जो चाहो सो कर लो। और फिर गए किसी के पास में, उन्होंने कहा तुम मंगलवार का व्रत कर लेना, हम तुम शुक्रवार का व्रत कर लेना, इससे तुम्हारे ऐसे हो जाएगा, ये शनिवार का कर लेना, ये इस माला का जाप कर लेना, इससे ऐसा हो जाएगा। अब ये सत सज्जनों की संगति मिलना, साधर्मियों का समागम मिलना, ये भी तो एक उसके बाद में एक नेक्स्ट स्टेप है दुर्लभता के संबंध में। सत सज्जनों की संगति, और संगति यदि सज्जनों की मिल गई तो फिर सच्चा धर्म मिल जाए, सतधर्म की आराधना। कितनी बातें कह दी है, लाइनें बोलता हूं वापस, गुनगुनाते रहो मौज मस्ती से। मैं तो चलता फिरता हुआ दिमाग में चलती रहती है, गूंजती रहती है, बस ये ध्वनि चलती रहती है। अद्भुत है ये सब बातें। नर देह उत्तम देश पूरण आयु शुभ आजीविका, दुर्वासना की मंदता परिवार की अनुकूलता, सत सज्जनों की संगति सत धर्म की आराधना है उत्तरोत्तर महादुर्लभ आत्मा की साधना, आत्मा की साधना। बोलो कहाँ तक आ गए थे अपन? ये सब तो मिल गया, अरे इतना सब तो हमारे को हासिल हो गया, सत सज्जनों की संगति भी मिल गई और सत धर्म की आराधना भी करने का अवसर मिल गया है। अब मैं कहता हूं इन सब दुर्लभ चीजों में से हमारे को क्या माइनस पॉइंट है बतलाइए। बोलो। नरदेह मिल गया, उत्तम देश मिल गया, पूर्ण आयु मिल गई, शुभ आजीविका मिल गई, दुर्वासनाओं की कषायों की मंदता है, परिवार की अनुकूलता है, सत सज्जनों की संगति है और सद्धर्म की आराधना है। इनमें से एक भी माइनस पॉइंट नहीं है। कितनी चीजें मिल गई है हमारे को, बोलो। लेकिन अब बोलो, अब क्या करें इसके आगे? है? इतना सब कुछ मिल जाने के बावजूद भी, इतना सब कुछ मिल जाने के बावजूद भी फिर क्या कहते हैं? है उत्तरोत्तर महादुर्लभ आत्मा की साधना, आत्मा की साधना। भैया ये सब चीजें मिल जाने के बावजूद आत्मा की साधना, आत्मा की आराधना, आत्म स्वभाव का अवलंबन, अपने स्वभाव की साधना हो जाना, ये महान महान दुर्लभ है। है उत्तरोत्तर महादुर्लभ आत्मा की साधना, आत्मा की साधना। मंत्रों की साधना करने वाले बहुत मिल जाएंगे, आत्मा की साधना करने वाले कहाँ मिले। आत्मा की साधना की चर्चा चल रही है, कितना दुर्लभ है। और, और समझ लीजिए आप, ये आत्मा की साधना के मार्ग में लगे हैं हम सब, हम सब कितने भाग्यशाली हैं। हे उत्तरोत्तर महादुर्लभ आत्मा की साधना। एक बार और बोलने का मन है क्या? कुछ नहीं समझा रहा हूं, कुछ नहीं बोल रहा हूं, सिर्फ चार लाइनें सुना रहा हूं, उसे सुनो। मुझे तो आनंद आ रहा है भाई साहब। आपको लगे कि यार ये बार बार पीछे ही पड़ गई, यही ये सुनाएंगे क्या, कोई बात नहीं, तुम तो सुनो बस। देखो, इसके धुन का आनंद लो, इसके भाव का आनंद लो, इन शब्दों के पीछे छिपे हुए रहस्य का आनंद लो और अपने सद्भाग्य को देख करके अंदर ही अंदर मुस्कुराओ और प्रसन्न हो जाओ। मैं कितना भाग्यशाली हूं यार। ये मुझे कह रहे हैं अभागा है, नुकसान कर लिया, पांच लाख रुपए दिए थे इसको, डुबो करके आया, बर्बाद कर दिया इसने। अरे मैं बहुत भाग्यशाली हूं, मुझे पता है। मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे आत्मा की साधना चाहिए। <laughs> सुनो देवीलाल जी साहब क्या है, सुनो भैया, ये दादा की पंक्तियां हैं, उनकी लेखनी से निकली हुई शब्द हैं ये सब। क्या कह रहे हैं? नर देह उत्तम देश पूरण आयु शुभ आजीविका, दुर्वासना की मंदता परिवार की अनुकूलता, सत सज्जनों की संगति सत धर्म की आराधना है उत्तरोत्तर महादुर्लभ आत्मा की साधना, आत्मा की साधना। चलो, उत्तर उत्तर महादुर्लभ, ये दुर्लभता की चर्चाएं चल रही थी। आगे भी पंक्तियां बड़ी सुंदर है, मैं सुना नहीं रहा हूं। दस मिनट मेरी घड़ी दिखा रही है, नौ मिनट बचे हैं और इस प्रकरण को आज संपन्न करेंगे अपन। सुनो तो सही, बहुत सारी बातें हैं। अभी अभी पहुंचे हैं हम आत्मा की आराधना तक, अभी हम पहुंचे हैं आत्मा की साधना तक, हैं। और यहाँ आत्मा की साधना तक पहुंचने के बाद अभी अभी दुर्लभता की कहानी खत्म नहीं हुई है। ये बोधि दुर्लभता के संबंध में बातें पूरी नहीं हुई हैं। क्या ये बोधि दुर्लभता के संदर्भ में अभी कह रहे हैं सम्यक्त्व की प्राप्ति होना दुर्लभ, और फिर उसके बाद श्रावक के व्रत, श्रावक के व्रत होना, और फिर ये व्रत अति दुर्लभ है। श्रावक के व्रत से मुनि के व्रत धारण करना, ओहो, श्रावक भी हो गया लेकिन मुनि अवस्था की प्राप्ति करना, ये तो मुनि धर्म का निरूपण चल रहा है ना। क्या ये श्रावक के व्रत से मुनि के व्रत धारण करना अत्यंत दुर्लभ है तथा मुनि व्रत में भी शुभोपयोग की अपेक्षा, मुनिव्रत में भी, मुनिव्रत में भी क्या, मुनिव्रत में भी क्या कह रहे हैं, शुभोपयोग की अपेक्षा शुद्धोपयोग की दशा प्राप्त करना महान महान दुर्लभ है। शुद्धोपयोग अवस्था, आत्मा की शुद्ध अवस्था, आनंद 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 के झरने जहां झरते हों अंदर में, उसकी अवस्था की प्राप्ति होना ये कितना दुर्लभ है, उस मुनि अवस्था की प्राप्ति करना। अरे भैया, इस जीव ने संसार में देवों की रिद्धि और राजाओं की रिद्धि तो अनेक बार पाई है। अभी ऐसी लाइनें लिखी है यहाँ दौलत राम जी कासलीवाल साहब ने, ऐसा मन करता है रुक जाओ इसी लाइन पर, मत बढ़ो आगे। <laughs> एक मन कहता है क्यों रुका है, बढ़ना आगे। फिर दूसरा मन कहता है कितनी सुंदर लाइन है भैया, क्या क्या प्राप्त करके नहीं छोड़ दिया है, क्या क्या चीज़ नहीं मिली है आज तक अनादिकाल से, ऐसी कौन सी चीज़ है। स्वर्गों के वैभव छोड़ करके आया है, रत्नों की निधियां छोड़ करके आया है, सोने और रत्नों के पलने में वहां झूलता था बैठ करके सिंहासनों पर, वो छोड़ करके आज यहाँ आ गया है। क्या चाहिए? सोने सोने के लिए पीछे भाग रहा है, गोल्ड के पीछे भाग रहा है, दौलत के पीछे भाग रहा है, रत्नों के पीछे भाग रहा है, सारे दुनिया भर में इधर उधर घूमता फिरता हुआ। तू देख, तू भूल गया है वो सारी चीजें। जब स्वर्ग में था, अप्सराओं के बीच में रहता था, देवांगनाओं के बीच में रहता था। आप सोचिए तो सही, उन देवांगनाओं के बीच में रह करके, अप्सराओं के बीच में रह करके, सोने चांदी हीरे जवाहरात माणिक मोतियों से जब लदा रहता था, सब छोड़ करके आ गया है, कुछ दम नहीं है। अनंत बार उनको प्राप्त कर करके छोड़ा है, अनंत बार। उच्छिष्ट भोजी है भाई। देखो क्या कह रहे हैं, संसार में देवों की रिद्धि और राजाओं की रिद्धि तो अनेक बार पाई है। देवों की रिद्धियां प्राप्त कर ली, राजाओं की अवस्थाएं प्राप्त कर ली, राजघराने में जन्म ले लिया, स्वयं राजा बन गया, महाराजा बन गया, प्रधानमंत्री बन गया, राष्ट्रपति बन गया, न मालूम कौन कौन सी अवस्थाओं की प्राप्ति की है। अतीत की कहानी को यदि देखो तो आपको लगेगा कितनी कितनी बार और कितने जन्मों में क्या क्या नहीं पाया है हमने। सब कुछ तो पाया है, सब कुछ तो प्राप्त करके छोड़ दिया है। यदि नहीं पाया है, यदि नहीं किया है तो शुद्धोपयोग नहीं हुआ है, नहीं हुआ है तो आत्मा की साधना और आराधना नहीं हुई है, बाकी तो सब कुछ हो गया है। ये कह रहे हैं इस जीव ने, इस जीव ने माने मैंने, ऐसा लगा लीजिए यहाँ, इस जीव ने संसार में देवों की रिद्धि और राजाओं की रिद्धि तो अनेक बार पाई, परंतु टोडरमल जी के शिष्य हैं दौलत राम जी कासलीवाल, परंतु रत्नत्रय रूपी निज निधि की प्राप्ति आज तक नहीं हुई, इसलिए निज स्वरूप की प्राप्ति महान दुर्लभ है। ओहो क्या कहें, सारे दुनिया में खोजता फिरा मैं, अपने आप को ही भूल गया। देखो तो सही क्या हो गया। पूरे दुनिया भर में दर दर की ठोकरें खाता रहा कि किसको तलाश रहा हूं, कि अपने आप को तलाश रहा हूं। क्या करूं, अपने आप को तलाश रहा हूं, खुद ही खुद को भूल गया, खुद ही खुद को नहीं प्राप्त कर पा रहा है।
कस्तूरी तो नाभि में है, वन वन काहे डोले रे, कस्तूरी तो नाभि में है। बोलो। हमारे रमेश जी पंडित जी हैं एक लवाण वाले, जयपुर में रहते हैं, सांगानेर में, वो बहुत सुनाया करते थे भजन, अभी भी हैं। कस्तूरी तो नाभि में है, वन वन काहे डोले रे, नाभि में कस्तूरी है। क्या निरुपम भाई क्या कह रहे हैं बोलो? कस्तूरी, कस्तूरी जो होती है ना, ये मृग, कस्तूरी मृग होते हैं एक अलग जाति के, अलग तरह की स्पेशल होती है वो। तो उनमें नाभि में जो कस्तूरी होती है, एक कस्तूरी नाम का पदार्थ होता है, वो बहुत सुगंधित होता है, खुशबू फैलती है उसकी चारों तरफ, और उसकी खुशबू फैलती है तो वो कस्तूरी मृग उस कस्तूरी की सुगंध को देख करके जंगल में दौड़ता रहता है, कहाँ से खुशबू आ रही है, कहाँ से खुशबू आ रही है, कहाँ से खुशबू आ रही है, ऐसे दौड़ता रहता है। तो कहा भैया वो तो तेरे भीतर है, सुख तेरे भीतर भरा, भीतर में सुख भरा हुआ है, उसका श्रद्धान कर, उसका अनुभव कर, उसका चिंतन मनन कर, अंदर में देख, आनंद के खजाने, आनंद के झरने झरते हुए नजर आएंगे, अतीन्द्रिय आनंद रस के झरने झरते हुए नजर आएंगे। स्वावलंबन, स्वावलंबन होना चाहिए, परोन्मुखी दृष्टि नहीं होनी चाहिए। दृष्टि हटाओ बाहर से और अंदर में ले जाओ, बाहर में कुछ नहीं है ऐसा जो देखने लायक हो। जब देखा निज आत्मा तो जगत में कुछ देखने लायक नहीं दिखाई दिया। अब क्या करें, वो है ना, चेहरे से नजर नहीं हटती, बोलो ये ऐसी है हालत। एक बार देख ले वे भगवान, भक्तामर में प्रयोग किया इस तरह का मानतुंगाचार्य देव ने, दृष्ट्वा भवंत मणिमेश विलोकनीयम नान्यत्र तोषमुपयाति जनस्य चक्षु पीत्वा पयः शशि करह द्युति दुग्ध दुग्ध सिंधु क्षारम जलम जल निधि रसि तुम के इच्छेत। क्या बोलो, कौन कौन इच्छा करेगा, कौन इच्छा करेगा खारे जल के पानी को पीने की। हे भगवान, आपको देख लेने के बाद दुनिया में देखने लायक कुछ नहीं दिखाई देता है। अब इस बात को यहां लगाओ अपने अंदर में, हे चैतन्य तत्व, हे त्रिकाली ध्रुव आत्म तत्व, अपने स्वरूप को देख लेने के बाद न स्वर्गों के वैभव मुझे आकर्षित करते हैं, न नंदन वन मुझे आकर्षित करते हैं, न भोग भूमियों के भोग मेरे चित्त को लालायित करने के लिए समर्थ दिखाई देते हैं। क्या करें भाई जिनेंद्र, ऐसी स्थिति है बोलो। क्या सारे जग में घूम रहा है, सारे जग में भटक रहे हैं, आनंद तो अंदर है भाई साहब, आनंद तो अंदर है, ऐसा बता रहे हैं। देखो क्या कह रहे हैं, संसार की सभी वस्तुएं सुलभ है। क्या? धन कन कंचन राज सुख सब ही सुलभ कर जान, दुर्लभ है संसार में एक यथार्थ ज्ञान, एक यथार्थ ज्ञान। ये लिखा है यहाँ, धन कन कंचन, धन मिल गया, कण मिल गया, कंचन सोना चांदी मिल गए, बोलो सब सुलभ हैं, सब सुलभ हैं, इनकी प्राप्ति हो जाना। अनंत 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 बार प्राप्त करके छोड़ी है, खूब मिल गई है, अर्थात शीघ्र ही प्राप्त हो सकती है। परंतु केवल ज्ञान का प्राप्त करना परम दुर्लभ है। केवल ज्ञान की प्राप्ति आज तक केवल ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई, ये परम परम दुर्लभ है। ये केवल ज्ञान के बिना इस जीव को मोक्ष नहीं मिल सकता। केवल ज्ञान के बिना मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती। केवल ज्ञान के बिना, मुनि बने बिना केवल ज्ञान नहीं होता। केवल ज्ञान के बिना मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती। मोक्ष के लिए यदि कोई अनिवार्य कारण है तो उसे केवल ज्ञान कहा गया है। आगम ग्रंथों की बात कह रहा हूं, आगमों में मोक्ष का जो मूल कारण कहा है वो केवल ज्ञान का है। हम जब न्याय शास्त्रों में जब पढ़ते थे तो उस समय बिल्कुल ये कहा जाता था कि नहीं, ये भी नहीं, सम्यक दर्शन भी नहीं, सम्यक ज्ञान भी नहीं, ये भी नहीं, मुनिव्रत भी नहीं, अरे मुनि बनने के बाद भी ये हो जाए, मोक्ष नहीं होवे, स्वर्ग में चला जावे, श्रेणी चढ़ना भी नहीं, दसवें ग्यारहवें गुणस्थान तक भी नहीं, केवल ज्ञान यदि प्राप्त कर लिया तो बोले अनिवार्य कारण है ही, अविनाभावी कारण है, ऐसा कह सकते हो आप इसको। जैसे केवल ज्ञान की प्राप्ति हो गई उसे मोक्ष होगा ही, मोक्ष नहीं मिल सकता केवल ज्ञान के बिना। इसलिए प्रत्येक प्राणी को उस केवल ज्ञान की प्राप्ति में तत्पर और प्रयत्नशील होना चाहिए। हर व्यक्ति को प्रयत्नशील होना चाहिए, तत्पर रहना चाहिए उस केवल ज्ञान की प्राप्ति करने के लिए। जब तक केवल ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी, जब तक केवल ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी, तब तक यह आत्मा संसार में भ्रमण करता ही रहेगा, करता ही रहेगा। इसलिए हे आत्मा, अब इस हे आत्मा में अपना अपना नाम लगा लो, सब बोलो, सब जगह पर अपना नाम लगा लो। इसलिए हे आत्मा, हे आत्मा, हे आत्मा कौन? मैं आत्मा ही तो हूं भाई, ये देह नहीं हूं मैं, मनुष्य नहीं हूं मैं, चर्म चक्षुओं से दिखाई देने वाला मैं नहीं हूं, मैं कोई और तत्व हूं। हे हे जीव, हे आत्मा, हे चैतन्य तत्व, यदि तुझे वास्तविक सुख की प्राप्ति करनी हो तो तू शीघ्र ही चार घातिया कर्मों का नाश करके केवल ज्ञान प्राप्त कर। संबोधन कर रहे हैं हमारे को।
क्या जितेंद्र जी साहब अपने को संबोधन कर रहे हैं, ये हे आत्मा कह करके ये हमें कह रहे हैं, यदि चतुर्गति के दुखों से छूटना चाहते हो, यदि संसार के दुखों से छूटना चाहते हो, यदि अतीन्द्रिय आनंद और सच्चे सुख की प्राप्ति करना चाहते हो, आपके ऊपर छोड़ते हैं। यदि आप चाहते हो तो चार घातिया कर्मों का नाश करके केवल ज्ञान को प्राप्त करो, घातिया कर्मों का नाश करो, केवल ज्ञान की प्राप्ति करो। इस प्रकार स्वसन्मुखता सहित बारंबार चिंतन करना, स्वसन्मुखता सहित चिंतन करना, क्या ये बोधिदुर्लभ भावना है। देखो भाई, मुझे मालूम है केवल ज्ञान की प्राप्ति करना आसान तो नहीं है, दुर्लभ तो है ही, तो दुर्लभ ही तो बता रहे हैं। कहना सरल है, बात तो ठीक है, कहना सरल है, बात होना कठिन है, लेकिन इसकी भावना तो भाएं, भावना तो भाएं। हम निरंतर इस बात का विचार चिंतन तो करते रहे, हमें क्या मिल गया है, दो पैसे का नुकसान हो गया तो सर पकड़ करके रोना तो बंद करें, क्या हो गया, हाथ पांव टूट गए, फ्रैक्चर हो गया, कहीं किसी तरह की तकलीफ हो गई, कुछ हो गया, हड्डी टूट गई है, दांत निकल गया है, दाढ़ निकल रही है, अक्कल दाढ़ आ गई है, कान का पर्दा फट गया है, क्या हो क्या गया मुझे ये तो बतलाइए, क्या बोलो। माने मेरा कहने का मतलब ये है, भावना भवनाशिनी, हकीकत है ये भावना भवनाशिनी। ये बारह भावनाओं का चिंतन ज्ञानी करते हैं, ये बारह भावनाओं का चिंतन और आराधना हर ज्ञानी व्यक्ति करता है। मुनि बनने के पहले भी करता है और मुनि बनने के बाद में भी करता है। मुनिराज अवस्था होने की माँ यदि कोई है तो ये बारह भावनाएं हैं, और बारह भावनाएं मुनि बनने के बाद जो चिंतन की जाती है वो मुनि अवस्था को मेंटेन रखती है, मुनि अवस्था से विचलित नहीं होने देती है। ये है तो स्वसन्मुखता सहित चिंतन करो इस बारह भावना का। ये जितना चिंतन किया है, जितना दुर्लभता के बारे में बात की है, स्वसन्मुखता पूर्वक करो, आत्म स्वभाव को ऊर्ध्व रख करके करो, अपने ज्ञायक स्वभाव को ऊर्ध्व रख करके करो, अपने त्रिकाली ध्रुव चैतन्य तत्व को लक्ष्य में लेकर के करो, बारंबार चिंतन करो, बारंबार चिंतन करो, बार बार चिंतन करो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, दिन भर चिंतन करते रहो और गुनगुनाते रहो और मस्त हो जाओ, अपनी अस्थि की मस्ती में झूमते रहो बस। अरे भैया हम तो बस आनंद में हैं, अरे आनंदमय जीवन चल रहा है, लाइफ अरे बहुत इजी गोइंग, बहुत इजी गोइंग, बहुत स्मूथली चल रही है। कि साहब डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है कि कोई बात नहीं, दे दिया है तो डॉक्टरों ने हमें क्या जवाब दे दिया है, हम उन्हें जवाब दे रहे हैं, जो होना है सो निश्चित है, हम क्या बात कहें बोलो। ये नहीं नहीं इन्होंने ऐसा कह दिया, क्या कह दिया और क्या हो गया, समयों एक बड़े नहीं घटसी। ये विचार चिंतन, बारंबार चिंतन करना बोधिदुर्लभ भावना है। बहुत बातें कह दी है, नीचे दो पंक्तियां इन्होंने प्रस्तुत कर दी है, यहाँ शायद कासलीवाल जी की ही पंक्तियां हैं। वे क्या कह रहे हैं,
जयचंद छाबड़ा।
दौलत राम जी कासलीवाल, दौलत राम जी कासलीवाल साहब की पंक्तियां हैं।
वो भी आपको भाव नहीं शब्द लगना है।
हाँ, बोधि आपको भाव है नहीं है, नहीं है। दुर्लभ पर को भाव जाकी प्राप्ति होए ना, जो अपनो स्वभाव मोकू दुर्लभ नाही। क्या है ना। और उन्होंने जयचंद जी छाबड़ा साहब ने लिखी, बोधि आपका भाव है निश्चय दुर्लभ नाही, भव में प्राप्ति सुलभ है। क्या यह व्यवहार कहाँ ही, मतलब भव में प्राप्ति नहीं हो पा रही है, वो कठिन कठिन है, भव में प्राप्ति कठिन है, यह व्यवहार कहाँ है।
वही भाव है।
व्यवहार से कहते हैं कि भैया भव में प्राप्ति नहीं हो रही है। देखो और भी बहुत सारे विद्वानों की बारे भावनाएं हैं, हम इधर उधर नहीं ले रहे हैं, है ना। हम सिर्फ पढ़ दूँ भावार्थी, अपन ने पढ़ दी है पंक्तियाँ, कुछ विशेष होगी तो दो चार मिनट कल चर्चा कर लेंगे शुरू शुरू में। अपना स्वभाव तो अपने में ही है, कहीं से लाना नहीं है, इसलिए दुर्लभ क्यों मानी है। पर वस्तु की प्राप्ति करना अपने वश नहीं, इसलिए दुर्लभ है। कुल मिलाकर के बोधि दुर्लभ में दुर्लभता की भावना बताते बताते ये कह दिया, अरे कोई दुर्लभ नहीं है, तेरा स्वभाव और तुझे अनुभव करना है, इससे ज़्यादा सरल क्या होगा। <laughs> क्या जेब में से, जेब में रखे हुए पैसे निकालना ये कठिन है, ये कठिन है।
जेब में से पैसा निकालना है कितना सरल है। सरल है।
जेब में रखे हुए पैसे निकालना कठिन है, लेकिन आत्म स्वभाव की प्राप्ति करना सरल है। आत्म स्वभाव की प्राप्ति करना सरल है, क्योंकि जेब में से पैसे निकालने के लिए जेब में पैसे होने भी चाहिए, और जेब में पैसे यदि कदाचित हों तो हाथ सही होना चाहिए, और हाथ यदि कदाचित हो तो पैरालिसिस नहीं होना चाहिए, लकवा नहीं होना चाहिए, हाथ होने चाहिए।
डालना पड़ता है।
कितनी तरह की उसमें परतंत्रताएं, फिर इच्छा विकल्प, फिर ज्ञान में होना चाहिए कि जेब में पैसे रखे हुए हैं, ऐसे थोड़ी ना निकलते हैं। कितनी तरह की बातें उसके अंदर लागू होगी। लेकिन भाई साहब ओहो, ये तो अपने आत्म स्वभाव की प्राप्ति, आत्म स्वभाव का अवलंबन, कहीं नहीं जाना है, यहाँ बैठे बैठे अभी वर्तमान में आत्मा का अनुभव हो जावे, ऐसा आत्म तत्व हाजरा हुजूर ज्यों का त्यों विराजमान है। यहाँ हाथ पे रखे आंवले की तरफ जब दृष्टि पड़ी मुझ पर, मुझको स्वभाव का भान हुआ। बस इतना सरल है, कठिन नहीं है, सरल है। कठिन मत मानना, सरल मान करके स्वभाव का अवलंबन करने का प्रयत्न करना, अवश्य ही प्राप्ति होगी। हम सबको ये सब जितनी जितनी दुर्लभताएं कही है, ये सब तो हमने पार कर ली थी, और अंतिम जो दुर्लभता माने स्वभाव के अवलंबन पूर्वक होने वाली, अल्पकाल में हम सबको वो स्वभाव का अवलंबन भी प्रकट हो, इसी मंगल भावना से बात को यहीं विराम देता हूँ। निज निधि निज में बताई यह अनंत उपकार है, उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है, वंदना शत बार है।